नमस्कार, आपके साथ मैं Vijender Solanki. एक त्योहार अनेकों सरोकार, कोरोना का प्रहार, दूरी बनाकर रखना बस फिर एक बार। गुलाल उड़ाना है तो आप उड़ाइए, पिचकारी चलानी है तो चलाइए, रंग लगाना है तो लगाइए, बस मास्क ना उतारिएगा। दिली दूरी मिटाइएगा, लेकिन दो गज की दूरी जरूर बनाइएगा, क्योंकि ये होली है, रंगों की होली है, प्रेम की होली है, खुशियों की होली है, मिठास की होली है। लेकिन ऐसा ना हो कि कोरोना जिंदगी के रंगों को बदरंग कर दे, चेहरे की खुशी को थोड़ा कम कर दे। माना कि इस बार हमारे पास वैक्सीन है, यह भी माना कि इस बार हमारे पास मेडिकल सुविधाएं हैं, यह भी माना कि इस बार हमें पता है कि क्या करना है क्या नहीं करना है, फिर भी लापरवाह न मत होना, बेपरवाह भी मत होना, क्योंकि फिर से फैल सकता है कोरोना और होली के रंग में कोरोना का भंग मत पड़ने दीजिएगा। आज हमारे साथ बेहद खास पैनल मौजूद हैं, जिनके जरिए हम आपको बताएंगे कि कैसे होली मनाते हुए कोरोना को भगाना है। हमारे साथ मौजूद है धर्माचार्य डॉक्टर राजेश शर्मा जी, साथ में मौजूद हैं स्किन यानी कि त्वचा से जुड़े डिपार्टमेंट एसएमएस मेडिकल कॉलेज के assistant professor doctor Puneet Agarwal ji और फिजिशियन डॉक्टर निर्मल शर्मा जी। राजेश जी, आपके साथ मैं इस चर्चा को शुरू करना चाहूंगा, कुछ श्लोकों के साथ या किसी भक्ति गीत के साथ या फिर किसी भी अंदाज में आप इस प्रोग्राम को शुरू करना चाहें।
देखिए साहब, ये प्रोग्राम ऐसा है, होली आई रे आई रे होली आई रे, रंगों की होली आई है। रंग हमारे जीवन में चारों तरफ होते हैं और हम अपने रंगों को अपने जीवन में उतार कर रंगीन जीवन जिए और होली का त्यौहार रंगों के साथ मनाएं। जी,
इन होलो, होली के रंगों के बीच में जिंदगी बदरंग ना हो, कोरोना से कैसे बचा जाए?
देखिए, होली का जो त्यौहार है उसका जो महत्व है वो ये है कि हमने कहा बुरा ना माने होली है। इसका अर्थ हम कदापि ये ना लें कि हमने किसी का काला मुंह कर दिया और उसमें गुब्बारा मार दिया और बोला बुरा ना माना होली है। ऐसा नहीं था शास्त्रों में इसका अर्थ। इसका अर्थ था कि आज के दिन यानी होली के त्यौहार के दिन हम लोगों के पास जाएं, अगर कोरोना का डर हमें सता रहा है तो फ़ोन पर ही हम ये बात कह सकते हैं कि हमसे कोई भी गलती हुई है उसे क्षमा कर दीजिए और बुरा ना माने, आज होली का आपको प्रणाम है। इस तरह होली का शुरुआत हम कर सकते हैं।
आप कह रहे हैं कि दो गज की दूरी बनाकर भी दिल की दूरी को मिटाया जा सकता है।
हर जी बिल्कुल सही बात है।
ठीक है, पुनीत अग्रवाल जी, सर वैसे तो स्किन को लेकर हर बार हम प्रोग्राम करते हैं कि किस तरीके के रंगों का इस्तेमाल करना चाहिए, किस तरीके के रंगों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले तो इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए मैं आपसे यही जानना चाहूंगा कि अगर किसी को गुलाल लगाना भी है, किसी को रंगों का इस्तेमाल करना भी है, तो वो किस तरीके से करे, किसका इस्तेमाल करे और कैसे करे ताकि कोरोना से भी बचा जा सके।
अ, देखिए, सबसे पहले तो ये बात करें कि भाई कलर अगर यूज़ करना है तो कैसे करें, कैसे क्या करें। तो अ, सबसे पहले तो आप ये करें, जब भी आप होली खेलने निकलें उससे पहले अपनी स्किन पे कुछ मॉइस्चराइज़र या ऑयल लगा लें, अच्छी तरह तेल लगा लें, ताकि क्या होगा कि कलर आपकी स्किन पे बहुत ज़्यादा चढ़ेगा नहीं, चिपकेगा नहीं, स्किन में एब्जॉर्ब नहीं होगा, तो आपको बाद में छुड़ाने में उसको ईजी रहेगा। अ, जब आप होली खेलें तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें, अगर आप गुलाल खेलें, कलर खेलें, जो भी खेलें, एक तो हमेशा नेचुरल कलर्स का प्रयोग करें, अ, बहुत ज़्यादा केमिकल ना हो, ग्रीस ना हो, इस तरह की चीज़ें बिल्कुल भी इस्तेमाल में ना लें। जब होली खेलें तो भी बहुत ज़्यादा अग्रेसिवली नहीं खेलें, बहुत ज़्यादा मतलब हुड़दंग ना मचाएं, आराम से सॉफ्टली कलर लगाएं। आप बहुत ज़्यादा रगड़ रगड़ के भी अगर स्किन पे कलर्स लगाएंगे तो स्किन डैमेज होगी। और जहाँ तक कोरोना का सवाल है तो अब होली खेलने के लिए हमें ऑब्वियसली लोगों के पास तो जाना ही पड़ेगा।
जी।
अब ये हम ये कर सकते हैं कि हम मास्क का प्रयोग ना, मास्क लगा के रखें, अ, मास्क ना उतारें और सावधानी के साथ त्यौहार का मज़ा लें। इससे हम त्यौहार का ही मज़ा ले पाएँ और कोरोना से ही बचे रहें। मास्क सबसे ज़रूरी है, मास्क को बिल्कुल ना उतारें आप।
ठीक है, डॉक्टर निर्मल शर्मा जी हमारे साथ जुड़े हैं, फिजिशियन हैं। निर्मल जी, बीते साल हमने देखा था कि होली के बाद कोरोना की रफ्तार तेजी से बढ़ गई थी। अब उसके दो कारण हो सकते हैं। पहला तो ये कि लोग बहुत ज्यादा जागरूक नहीं थे, दूसरा है कि मेडिकल फैसिलिटीज बहुत ज्यादा एक्टिव नहीं थी। लेकिन इस बार लोग जागरूक भी हैं, मेडिकल सुविधाएं बहुत तेजी से बढ़ी भी हैं Rajasthan में। तो क्या आपको लगता है कि होली का त्योहार कोरोना को स्प्रेड कर देगा तेजी से, या आपको लगता है कि लोग जागरूक हैं, बाकायदा होली भी मना लेंगे और कोरोना को कंट्रोल भी कर लेंगे?
देखिए, ये दोनों चीज़ें जैसे पहले होती थी वैसे इस बार की होली तो नहीं हो सकती। ये अपने को बहुत ही क्लियरली समझना है। ये होली कोरोना काल में आ रहा है, तो आपने बात करी कि सुविधाएं बढ़ गई, मेडिकल सुविधाएं बढ़ गई और हर तरह से लोग जागरूक हो गए। लेकिन एक बात मैं बहुत जिम्मेवारी से आपसे कहना चाहता हूँ, वो ये कि अभी भी कोरोना का सिर्फ बचाव ही संभव है। ट्रीटमेंट कोई भी कोरोना का फुल प्रूफ नहीं है, चाहे वो हॉस्पिटल फैसिलिटीज़ हमें किसी, कितने उच्च स्तर की ही क्यों नहीं मिल जाए। तो इसमें जो कोरोना के जो नियम है, सबसे पहले जो मास्क लगाना है आपको, वो तो लगाना ही पड़ेगा।
जो एक फिजिकल डिस्टेंसिंग है वो मेंटेन करनी पड़ेगी और सैनिटाइजेशन की बात, ये तीन बातें तो मूल बातें माननी पड़ेगी। अब देखिए, ये we all are human beings, हम सभी इंसान हैं, होली का त्यौहार है, होली भी मनाना है। इसमें मैं दो तीन बातें कहना चाहूँगा। आप रंग या तो पिचकारी से दूर से लगाएं आप तो डिस्टेंसिंग अपने आप हो जाएगी, या रंग यदि आपको लगाना है करीब जाके तो आप पीछे से लगाएं, सामने से नहीं लगाएं आप, तो इससे आप कोरोना से बच पाएंगे। और तीसरी बेहद ज़रूरी बात यह कि मास्क का इस्तेमाल बिल्कुल आपको ज़रूर करना है और सबसे जो कोरोना से बचाव का जो फुल प्रूफ तरीका है वो मास्क है। देखिए, इस संबंध में एक बात मैं कहना चाह रहा हूँ आपको, कई एक बार जो हम मास्क लगाते हैं वो लगाने का तरीका गलत होता है और मास्क से हमें कई प्रकार की शिकायतें होती हैं। लेकिन एक बात मैं आपको कहना चाहता हूँ, मैं एक डॉक्टर हूँ और आप देख सकते हैं ये मैं हमेशा ये डबल मास्क यूज़ करता हूँ, क्योंकि अपने पास वैक्सीन है, तमाम फैसिलिटीज़ हैं, लेकिन अभी डेढ़ साल में जो हमें सबसे जो वैज्ञानिक बात जो सामने उभर के आई है वो हमें ये बताती है कि कोरोना से बचाव का जो सबसे उत्तम रास्ता है वो मास्क है। अब मैं एक बात इसमें ये कहना चाह रहा हूँ, ये डबल मास्क की आवश्यकता क्यों पड़ती है और किन परिस्थितियों में पड़ती है। कई एक बार जब आप बहुत भीड़ भाड़ वाले जगह में जाते हैं और ख़ास करके यदि पिछले दिनों किसी कारणवश वातावरण वा, वातावरण में नमी बढ़ गई हो, जैसा कि होली के समय बिल्कुल संभावना है, तो ऐसे में कई एक बार ये ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन तो होता ही है, कई एक बार ये ट्रांसमिशन एयरबॉर्न हो जाता है।
जी।
ऐसे में जो आप कपड़े का इस्तेमाल करेंगे उसमें जो वायरस पार्टिकल का, का जो साइज होता है वो कपड़े के मास्क में में जो छेद होता है उससे काफ़ी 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 छोटा होता है, तो आसानी से आपके अंदर वो आ सकता है। तो ये देखिए, ये सर्जिकल मास्क है, ये बहुत ही सस्ता मिलता है। तो यदि आप कपड़े का मास्क आप इस्तेमाल करते हैं होली के समय, तो मेरा आप समूह से आग्रह ये रहेगा कि इसके अंदर एक ये डिस्पोजेबल सर्जिकल मास्क लगाएं और दो मास्क में आप होली खेलें। रंग आपको लगाना हो तो या तो आप पीछे से लगाएं या रंग का आप छिड़काव दूर से कर सकते हैं। तो इन सावधानियों पर आप ध्यान रखेंगे तो कोरोना से भी
लेकिन निर्मल जी, निर्मल जी, सवाल यह है कि बहुत से प्रोग्राम इससे पहले मैंने किए हैं बीते एक सप्ताह के अंदर, जिसमें दिखाई दिया कि लोग मास्क का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। यहां तक दिखाई दिया कि लोग शिकायत कर रहे हैं कि मास्क अगर वो लगाते हैं तो सांस उनको नहीं आ रही है। कुछ लोग तो यहां तक कह देते हैं कि हाँ, उन्हें कोरोना में ही मरना है लेकिन मास्क का इस्तेमाल नहीं करना है। उनका क्या किया जाए सर?
देखिए देखिए साल डेढ़ साल से देखिए मैंने बहुत ही एक्सप्लिसिटली इस बात को आपके प्रोग्राम पे कहा है कि कोरोना से बचाव का जो सबसे कारगर उपाय है वो मास्क है, और मैं तो डबल मास्क की बात कर रहा हूँ।
जी।
देखिए, आपने कहा लोग शिकायत करते हैं सांस नहीं आ रही है। हम डॉक्टर्स कोरोना के वार्ड में सात से आठ घंटे तक ये डबल मास्क और पीपीई किट में रहते हैं। तो ये तो भाई साहब माइंडसेट की बात है। यदि आपने माइंडसेट बना रखा है कि हमें मास्क नहीं लगानी तो नहीं लगानी है।
जी।
आप जैसे चालान, पुलिस के चालान से बन बचने के लिए आप किसी भी तरीके से मास्क को मुंह पे आप लटका लेते हैं। देखिए, इस कारणवश कोरोना फैल रहा है। अभी पिछले दिनों जब कोरोना काफ़ी कमी पर था तब भी हम डॉक्टर्स बार-बार कह रहे थे कि कोरोना गया नहीं है, अभी एक साल तक पूरी सावधानी अपने को रखनी ही रखनी है।
जी।
देखिए, जान है तो जहान है, है ना। होली का भी आनंद लेना है हमें, लेकिन प्लीज़ कोरोना का नियम, इससे संबंधित जो नियम है उसका तो पालन करना ही होगा।
जी।
और ख़ास करके मास्क, बल्कि मैं तो आग्रह कर रहा हूँ आपसे कि आप डबल मास्क में होली खेलें।
ठीक है सर, वापस मैं आपके पास आऊंगा। राजेश शर्मा जी, देखिए अक्सर हम त्योहारों को ना धर्म से जोड़ देते हैं, तो मैं आपसे यही कहना चाहता हूं कि क्या इस तरीके की कोई बैठक, कोई मीटिंग हुई है जिसमें सभी धर्माचार्य, सभी धर्मगुरु ये संदेश दे कि ठीक है, एक और होली सही आप घर पर ही मना लीजिए, अगले साल खुशी के साथ होली मना लेंगे जब कोरोना चला जाएगा।
जी आ, ये बात बिल्कुल सत्य है। हमने बहुत ज़्यादा अपने ग्रुप के अंदर ये डाला भी है, सबको डाला है ग्रुप के अंदर कि होली का त्यौहार के लिए हमने कुछ मैसेज भी निकाले हैं विशेषकर, और अपने दोस्तों को, अपने पूर्वजों को, अपने जिनसे आपको आशीर्वाद प्राप्त करना है वो आप व्हाट्सएप के मैसेज के द्वारा प्राप्त करें, ऐसा हमने डाला भी है।
जी।
लेकिन जहाँ तक होली दहन का प्रश्न है, अभी तक हम दुल्हंडी दुल्हंडी की बात कर रहे थे। होली दहन एक वैज्ञानिक कारण हमारे शास्त्रों में बताया गया था कि ये जो फागुन मास का महीना है, जब हम शुक्ल पक्ष की प्रदोष व्यापनी पूर्णिमा तिथि के अंदर होली का दहन करते हैं, जिसमें भद्रा से मुक्त होनी चाहिए। तो फागुन मास के अंदर शरद ऋतु, शीत ऋतु विदा होती है और ग्रीष्म ऋतु का आगमन होता है। जब दो मौसम की संधि होती है तो बहुत ज़्यादा कीटाणु और बहुत ज़्यादा रोग होने की संभावनाएं बहुत प्रबल हो जाती है, और उससे बचने के लिए हमारे प्राचीन काल से हमारे पुराण पुराणों में उल्लेख है कि होली का तापमान इतना अधिक होता है कि वो कीटाणु नाश हो जाते हैं।
जी। लेकिन सर यहां तो कोरोना की बात कर रहे हैं हम, अगर ये सब होता तो पिछली होली के बाद कोरोना खत्म हो चुका होता।
इसलिए देखिए, सामूहिक प्रयास से सर, सब कार्य हो सकते हैं। अगर हम एक संकल्प कर लें,
तो सामूहिक प्रयास इस बार यही कर दिया जाए कि कम से कम होली को मना लिया जाए, घर के अंदर ही मना लिया जाए, बाकियों से राम राम ही कर ली जाए।
जी बिल्कुल। देखिए, होली के दहन के अंदर अगर हम कपूर का प्रयोग करें सामूहिक रूप से जहां भी होली जल रही है वहां हम कपूर को होली के अंदर डालेंगे तो हमें काफ़ी आराम मिलेगा। ठीक है, कोरोना भी बहुत जल्दी आया, अभी आया हुआ है, इस पर बहुत ज़्यादा शोध लोगों का नहीं है, सब अपनी अपनी बात कहते रहते हैं कि ऐसा है वैसा है वैसा है।
जी।
हमारे शास्त्रों में भी इसका कोई शोध नहीं था, लेकिन कपूर से कोई भी वायरस समाप्त हो सकता है, ये उल्लेख हमारे शास्त्रों में है और इसलिए कपूर का उपयोग आदिकाल से होता आया है।
जी।
तो होली के अंदर चाहे वो आप घर में जलाएं चाहे वो चौराहे पे जली हो, आप कपूर का प्रयोग होली में करेंगे तो इस बीमारी से हमें काफ़ी छुटकारा मिलने की संभावनाएं हैं। जी
ठीक है। पुनीत, आपसे मैं ये जानना चाह रहा हूं कि दरअसल देखिए अलग-अलग तरीके की बातें होती है। मेरा सबसे बड़ा कंसर्न यही है कि होली तो हर बार मनाते हैं, कभी ये कहते हैं कि पानी का कम से कम इस्तेमाल करें, कभी कहते हैं कि जो सिंथेटिक तरीके के कलर होते हैं, ऑयल तक का इस्तेमाल होता है, उनका इस्तेमाल ना करें। इस बार तो हम ये कह रहे हैं कि होली को ही कम से कम मनाइए और अगर मनाना है तो सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन कीजिए। इन सब के बीच में आप किस तरीके से इस पूरी घटना को देखते हैं कि क्या होली जो मना रहे हैं उनको ऐसा लग रहा है कि कोरोना के चक्कर में ऐसा है कि उनके त्योहारों को कब्जा किया जा रहा है, उनसे दूर किया जा रहा है, क्योंकि इस तरीके की भी बातें सामने आती हैं।
देखिए, हम कहते हैं ना कि जान है तो जहान है, तो होली तो डेफिनेटली ये नहीं है कि इसी साल होली आनी है और आगे वाले सालों में होली नहीं आएगी।
जी।
अगर हम रहेंगे तो हम आगे भी होली खेल पाएंगे, और अगर हम सावधानी नहीं रखेंगे तो हो सकता है कि हमारी आखिरी होली भी हो। अभी आपने कहा था कि जो यंगस्टर्स हैं, जो लोग हैं, वो आजकल मास्क नहीं लगाना चाहते हैं, तो मैं उनसे यही कहूँगा कि अगर आपको अपनी चिंता नहीं है तो आपके घर पे आपके पेरेंट्स हैं, आपके माँ बाप हैं, आपके बच्चे भी हैं, आप उनको उनकी भी चिंता करें। जैसे यंगस्टर्स को कोरोना में बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं होता है, उनमें इतना सिम्टम्स नहीं आते हैं, तो उनके जो घर में माँ बाप हैं डेफिनेटली वो सीरियस हो सकते हैं, एडमिट हो सकते हैं। डेफिनेटली देखिए इसमें एक्सपायरी भी होती है।
जी।
तो हम ऐसा कोई भी कदम ना उठाएं कि हम केवल हम एक थोड़े टाइम की मस्ती के लिए हम ज़िंदगी भर हमें पछतावा हो। मतलब ऐसा ना हो कि हम थोड़े टाइम के लिए मज़े करने के लिए हमारे किसी चाहने वाले को मुसीबत में डाल दें और आगे फिर हमें पछतावा हो।
ठीक है
आगे आने वाले त्यौहार हमें हमेशा जब भी होली आए तो हमें यही याद रहे कि यार देखो उस होली पे हमने ऐसा किया था तो ऐसा हो गया, ऐसा ना हो।
जी। अच्छा, क्योंकि आप स्किन डिपार्टमेंट से जुड़े हुए हैं, अमूमन होली के त्योहार के आसपास किस तरीके के पेशेंट ज्यादा आते हैं, किस तरीके की समस्याएं सबसे ज्यादा आती हैं?
देखिए, अगर हम केवल होली की बात करें तो होली से डेफिनेटली देखिए जैसे कलर होता है तो उससे एक्जिमा लोगों को डेवलप हो सकता है, क्योंकि कलर में केमिकल्स होते हैं, केमिकल से कई बार लोगों की स्किन बर्न हो जाती है, तो स्किन बर्न हो सकता है। एक अगर उसमें कोई इरिटेंट हो तो इरिटेंट डर्मेटाइटिस हो जाती है, उससे थोड़ी स्किन रेड हो जाती है, खुजली होने लग जाती है, उस तरह के पेशेंट्स आ सकते हैं। अगर कहीं स्किन नेल्स में कहीं पे डिपॉजिट हो जाए कलर तो वो रंग हो जाते हैं। तो आमतौर जो स्किन कलर्स की रिएक्शन होती है उन्हीं के पेशेंट हमारे पास होली की वजह से ज़्यादा आते हैं।
जी ठीक है। डॉक्टर निर्मल शर्मा जी, क्योंकि जो बीते साल हुआ उससे जाहिर है बहुत सी चीजें सीखने को मिली हैं और शायद इसीलिए हम सब बैठकर यहां डिस्कस भी कर रहे हैं कि इस होली पर कम से कम उस तरीके के हालात ना हो जैसे पिछली बार हुए थे। इस बार काफी ज्यादा रिलैक्स किया गया है, लोग अवेयर भी हुए हैं और उसके साथ लापरवाह भी हुए हैं। सर, कुछ आपको ऐसा दिखाई दे रहा है कि डॉक्टर्स की तरफ से कुछ बैकअप प्लान तैयार किया गया हो कि अगर इसके बाद केसेस तेजी से बढ़ने हैं तो कैसे कंट्रोल करना है?
जी।
देखिए, जन जागरूकता एक बहुत बड़ा अहम हथियार हथियार है। आप लोग भी जागरूकता के लिए बार बार काम करते हैं, हम लोग भी यही कर रहे हैं। देखिए, मेरा ये कहना है कि दो चार जो चीज़ें चल रही है जिसकी वजह से लोगों में बड़ी शिथिलता आ रही है कोरोना को लेके। एक तो वैक्सीन आ गई है, लोग समझते हैं अब तो वैक्सीन आ चुका है, अब तो क्या बात है, कोई डरने की बात ही नहीं है, वैक्सीन लगा लेंगे सब ठीक हो जाएगा।
जी।
तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि अभी भी चाहे कितना कितना ही हमने प्रगति कर लिया हो पिछले साल डेढ़ साल में, फुल प्रूफ अभी हमारे पास कुछ भी नहीं है। वैक्सीन आपको बहुत लंबे समय तक इम्यूनिटी दे देगा, ऐसी कोई गारंटी नहीं है। दूसरी बात ये कि एक अक्सर चैनल्स पे एक रिकवरी रेट की बात होती है और लोग वो देख के बड़े खुश होते हैं कि 98% लोग ठीक हो जाते हैं अपने आप ही। मैं आपसे एक बात कहना चाह रहा हूँ कि ये रिकवरी रेट हम कहते हैं कि आप पॉजिटिव थे और नेगेटिव हो गए, लेकिन इसमें पोस्ट कोविड की कोई बात नहीं करता।
जी।
30 से 40 प्रतिशत लोग जो कोरोना से ठीक हो चुके हैं वो अभी भी पोस्ट कोविड से ग्रसित हैं। अब वो रिकवरी रेट में तो नहीं आता। इसलिए मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अभी भी कम से कम एक साल तक पूरी सावधानी रखने की आवश्यकता है।
जी।
किसी भी तरह की शिथिलता ना आने दें आप। इसमें मैं तीन बातें, एक टेक होम मैसेज की तरह से मैं आपके चैनल के माध्यम से लोगों से कहना चाहता हूँ।
सर, मैं डराने के लिए नहीं पूछ रहा हूं, लेकिन फिर मैं पूछ रहा हूं कि पोस्ट कोविड का जो आप जिक्र कर रहे हैं तो दर्शकों को बता दीजिए सर कि किस तरीके की समस्याएं सामने आती हैं, कम से कम उनको एहसास तो हो कि वो रिकवरी रेट, रेट को ना देखे, वो देखे कि अगर एक बार आपको कोरोना हो गया तो आपके शरीर में क्या-क्या असर पड़ेगा, क्या-क्या नुकसान होगा।
देखिए, पोस्ट कोविड में कई तरह के सिंड्रोम्स हम लोग देख रहे हैं। कुछ लोगों में याददाश्त की कमी आ गई है, इरिटेबल हो गए, उनका स्वभाव बदल गया, खास करके जिनकी उम्र 60 साल के ऊपर थी, ऐसे लोगों, ऐसे लोग जो कोविड से ठीक हो गए, कुछ ना कुछ उसमें आ, मन से रिलेटेड, ब्रेन से रिलेटेड, साइको से रिलेटेड ये कुछ ना कुछ सिम्टम्स आ रहे हैं। दूसरा, मांसपेशियों में दर्द बराबर बना रहना, जॉइंट्स में पेन रहना, कुछ लोगों में जो स्मेल और टेस्ट की जो शक्ति चली गई वो 6-7 महीने बाद भी लौट करके नहीं आई अभी तक। और इस तरह से पोस्ट कोविड के कई रूप रंग हैं, लगातार थकान बना रहना। तो ये पोस्ट कोविड, कोविड होने के बाद आप बिल्कुल पहले की तरह से नॉर्मल रह पाएंगे, इसकी कोई गारंटी नहीं है।
जी।
इसलिए लोगों को बहुत सावचेत रहने की ज़रूरत है। अब ये होली के कॉन्टेक्स्ट में जो मैं दो तीन बातें बताना चाह रहा था, एक मैंने देखिए डबल मास्क की बात करी।
जी।
कृपया आप भी लोगों से आग्रह करें कि कपड़े के मास्क के नीचे, ये बहुत ही सस्ता सा उपाय है, एक सर्जिकल मास्क, इसको ज़रूर लगाएं, इससे काफ़ी हद तक आप बचेंगे। दूसरा, फिजिकल डिस्टेंसिंग। देखिए, एक शब्द बा, बार बार चैनल्स पे चलता है, सोशल डिस्टेंसिंग। मेरे को इस शब्द से सख्त आपत्ति है। भाई, सामाजिक दूरी नहीं हमारे बीच में हो रही है, बेसिकली हम लोग फिजिकल डिस्टेंसिंग की बात कर रहे हैं।
ठीक बात है, ठीक बात है।
हमें लोगों से सामाजिक दूरी नहीं बनानी है, हमें लोगों से फिजिकल डिस्टेंसिंग रखनी है, शारीरिक दूरी रखनी है। तो फिजिकल डिस्टेंसिंग का पालन करें। रंग आप दूर से डाल सकते हैं, यदि चेहरे पर लगाना ही हो, एक तो इसको अवॉइड करें, पर लगाना ही हो तो आप पीछे से लगाएं, सामने से नहीं लगाएं, ताकि उसके ड्रॉपलेट से आप बच सकें। और तीसरी बात ये कि आप यदि बाहर निकलते हैं आजकल, जबकि कोरोना बढ़ रहा है, तो एक आयोडीन सॉल्यूशन होता है, माउथ गार्गल के रूप में आता है, कई एक नाम से मार्केट में मिलता है, पोविडोन आयोडीन इसको कहते हैं, टू परसेंट सॉल्यूशन होता है। इसमें यदि आप फिफ्टी परसेंट पानी मिला के गार्गल करके आप बाहर निकलते हैं, तो मैं आपके चैनल के माध्यम से ये बताना चाहता हूँ कि तीन से चार घंटे तक ये आपको कोरोना, आपके गले को कोरोना से बचाव देगा आपको। तो ये, ये जो तीन उपाय बता रहा हूँ मैं, डबल मास्किंग रखें, एक शारीरिक दूरी रखें और ये आयोडीन माउथ वॉश, इससे गार्गल करके आप बाहर निकलें तो कोरोना से बच सकते हैं। आप किसी भी गलतफहमी में नहीं रहें कि कोरोना चला गया ये या ये आपके ऊपर हमला नहीं कर सकता। ये जो बातें चल रही हैं रिकवरी रेट और इन चीज़ों से आप कतई भ्रम नहीं पालें। आपको हर कीमत पे कोरोना से बचना है, आपके घर वालों को कोरोना से बचाना है, इसका ध्यान रखें आप।
जी ठीक है सर, वापस मैं आपके पास आऊंगा। राजेश शर्मा जी, देखिए प्रोग्राम शुरू हो चुके हैं, होली के प्रोग्राम शुरू हो चुके हैं, फागोत्सव शुरू हो चुके हैं। अब हम यहाँ बैठकर बातें कर रहे हैं और कुछ तस्वीरें मैं आपको दिखा भी रहा हूँ, अलग अलग जगह की तस्वीरें हैं, मैं इनको पॉइंट आउट नहीं करना चाहूंगा कहाँ की तस्वीरें हैं, लेकिन ये वो तस्वीरें हैं जिनके बीच में सबको पता है कि सोशल डिस्टेंसिंग या कहीं की, क्योंकि अभी सर ने हमें करेक्ट किया, हम इसको अपने प्रोग्राम का हिस्सा चैनल पे कभी नहीं बोलेंगे। फिजिकल डिस्टेंसिंग आपको दिखाई नहीं दे रही है दूर दूर तक, मास्क भी दिखाई नहीं दे रहा है दूर दूर तक, फिर हम कैसे अपील कर सकते हैं सर?
देखिए साहब, धर्म एक ऐसी आस्था है जिसको आप दो साल में ख़त्म कर दें ऐसा संभव नहीं है। ये लोगों की धार्मिक आस्था है और लोग धार्मिक आस्था में इतना लीन है कि उन्हें अपना न तो अपने शरीर की परवाह है और न अपने साथियों की परवाह है।
यानी कि जागरूकता नाम की कोई कोई चीज नहीं है, आस्था भारी पड़ जाती है।
तो वो सर वो तो आस्था में जो लोग आ, बिल्कुल आस्था तो हमारे ऊपर हमारे बचपन से हमारे अंदर डाली गई है कि ईश्वर पे आस्था रखिए और उस कार्य को करते चले जाइए, और हम करते आ रहे हैं। ये आस्था ही तो है जो हम पूजा पाठ कर रहे हैं।
जी।
आस्था हमारे पास इतनी, इसलिए तो खाटू श्याम के दरबार में लाखों लोग इकट्ठे होंगे।
लेकिन सर जो आस्था जो आस्था की बात कर रहे हैं, उन्होंने ये भी तो देखा कि उन्हीं मंदिरों के द्वार बंद करने पड़ गए थे, भक्त और प्रभु के बीच की दूरी बढ़ा दी गई थी, वो दोबारा नहीं बढ़नी चाहिए, ये भी तो आस्था का ही मुद्दा है सर।
जी वो देखिए साहब, भगवान के मंदिर तो खैर बंद कर दिए गए थे और बड़े आसानी से अब भी बंद किए जा सकते हैं, लेकिन बाकी जो कार्य हो रहे हैं वो क्या है, सब चुनाव हैं इत्यादि हैं, पंचायत के चुनाव, ये सब क्या है, इन सब के लिए क्या होता है, वहाँ कोई सोशल डिस्टेंसिंग की बात क्यों नहीं होती है?
जी।
हम मंदिर जाते हैं, मंदिर में खड़े होते हैं, मंदिर में भीड़ होती है तो लोग कहते हैं नहीं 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 ये गलत है, मंदिर से दूर रहिए।
नहीं, उससे ज्यादा भीड़ तो सब्जी मंडी में दिखाई देती है।
हाँ बिल्कुल, सब्जी मंडी में आदमी सब्जी तो खाएगा ही, तो सब्जी मंडी तो जाएगा ही।
जी।
ऐसा तो कोई व्यवस्था भी नहीं है कि सब्जी उसके घर आ जाए।
जी
तो भगवान के मंदिर और भगवान के स्थान की फोटोएं और भगवान के यहाँ आप जो
जी ठीक है, ना पड़े। राजेश जी हमसे बात करें तो राजेश जी देखिए, ये पहल तो सबको करनी चाहिए ना। मैं ये दोषारोपण नहीं कर रहा कि यहां हो रहा है यहां नहीं हो रहा है, मैं कह रहा हूं ये सामूहिक जिम्मेदारी है सबकी, किसी एक सिरे से शुरू कर दिया जाए उसमें समस्या कहां है?
देखिए, होली पर जो भी त्यौहार है, होली का रंग की बात मैं करता हूं तो रंग जो होते हैं वो हमारे शरीर पर जब जमते हैं, मैं उन रंगों की बात कर रहा हूं जिसके अंदर केमिकल का उपयोग नहीं होता। हमारे ब्रह्मांड में जितने भी ग्रह हैं उनके जो रंग हैं, उनकी जो रश्मियां हैं, वो हमारे शरीर पर उनका फर्क आता है। इसलिए हम लाल, हरा, पीला और नारंगी रंग का उपयोग करते हैं और वो रंग जब हमारे शरीर पे लगता है तो उसके छिद्रों में जाने वाला कोई भी कीटाणु प्रवेश नहीं कर सकता।
जी।
वो कैसे प्रवेश करेगा उसके अंदर? क्योंकि वो पूरा लीपा गया है और जब हम उसको धोएंगे, उसको साफ करेंगे तो हमारी त्वचा निखरेगी।
राजेश जी, राजेश जी देखिए, मैं माफी के साथ मैं आपको रोक रहा हूं सर। देखिए, कोरोना छिद्रों से नहीं, आपके नाक और मुंह से जाएगा। अब उसमें तो गुलाल आप भर नहीं देंगे,
देखिए, नाक और मुंह पे हम बार बार कह रहे हैं कि मास्क लगाए रखिए, हमने कहा ही नहीं मास्क हटाइए, मास्क को हटाने।
लेकिन मास्क दिखाई नहीं दे रहा, यही तो मुद्दा है सर।
सर ये तो एक विशेष प्रकार का त्यौहार है, मैं बात कर रहा हूं होली पर आने वाले प्रोग्राम का।
जी ठीक है, क्योंकि मेरे पास वक्त की कमी है।
जो ये तो ठीक है, ये तो साहब देखिए।
निर्मल शर्मा जी, मैं फाइनल कमेंट आपसे चाहूंगा। सर देखिए, लोग तर्क दे रहे हैं कि सब्जी मंडी में बिना मास्क के घूम रहे हैं, वहां तो कोरोना नहीं हो रहा लोगों को, रैलियां हो रही हैं, इस तरीके के बड़े बड़े प्रोग्राम हो रहे हैं, तो फिर हम होली मनाएं तो ही समस्या क्यों है? इस पर आप कुछ कहना चाहेंगे सर? फाइनल कमेंट मैं आपसे चाहता हूं।
देखिए सर, ऐसा है कि जो लोग उदाहरण पेश कर सकते हैं कोरोना से बचाव का, वही, वही, अ, किसी भी नियम का पालन नहीं कर रहे हैं। अभी बंगाल में चुनाव हो रहे हैं, हम लोग सभी देख रहे हैं वहाँ क्या हाल है।
जी
तो मैं ये कह, कहना चाह रहा हूँ कि जिनको देख करके लोग उनको फॉलो करते हैं वो ज़्यादा जिम्मेवार हो जाएं और ज़्यादा जागरूक हो जाएं।
जी
दूसरी बात ये कि ये देखिए, लोगों को और ज़्यादा सावधान रहने की इसलिए आवश्यकता है क्योंकि साल भर में यदि ब्राज़ील और इंग्लैंड में वायरस की शक्ल बदल गई है तो निश्चित रूप से ये तो रिसर्च में आगे आ-, आने वाले दिनों में तय होगा, पर यहाँ भी पूरी संभावना है कि कुछ न कुछ सिग्निफिकेंट म्यूटेशन वायरस में हो चुका होगा।
जी।
तो ये किस तरह से आगे आने वाले दिनों में शरीर में प्रवेश करने के बाद रिएक्ट करेगा, ये आगे आने वाला समय बताएगा। इसलिए मेरा आग्रह है, अभी जो तीन उपाय मैंने बताए हैं उसका निश्चित रूप से पालन करें।
जी
आस्था बहुत गहराई तक समाई हुई होती है, मैं मानता हूँ, लेकिन वही ईश्वर जो हमें आस्था देता है वो हमें बुद्धि भी देता है। अब अग्नि की हम पूजा करते हैं, लेकिन वही ईश्वर हमें देता है, बुद्धि देता है कि हम अग्नि में हाथ नहीं डाल दें, उसमें हम जल जाएंगे। तो वही ईश्वर हमें बुद्धि भी उसने, उसी ने दे रखी है, उस बुद्धि का इस्तेमाल करें आप।
जी, ठीक बात है।
अभी साल भर तक कोरोना रहेगा, और कोरोना के सारे नियम, खास करके जो ये तीन नियम मैंने बताए उसका कड़ाई से पालन करें।
जी
इसी में देश और हम सबकी भलाई है।
ठीक, निर्मल जी शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, राजेश जी आपका भी शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, पुनीत जी आपका भी शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। यह हमारी लापरवाही है जिसकी वजह से कोरोना वापस लौट आए और हम ये प्रोग्राम करें कि होली पर एक बार फिर से आपको फिजिकल डिस्टेंस बना के रखना है, मास्क का इस्तेमाल करना है। चार महीने छह महीने कड़ाई से पालन कर लीजिए, उसके बाद जितने त्योहार आए मनाइए, लेकिन इस बार फिर से ध्यान रखिएगा। इस प्रोग्राम में फिलहाल इतना ही, नमस्कार।